तो भाई लोग लीजेंड्स लीग क्रिकेट 2024 का जो मैच नंबर 3 है ना, इसमें Toyam Hyderabad के सामने होगा गुजरात ग्रेट्स। अगर हम यहाँ पे Toyam Hyderabad की बात करें तो ये दूसरा मैच होगा। गुजरात ग्रेट्स की बात करें तो अपना पहला मैच खेलेगा। अब ये दोनों टीमें आमने सामने है, तो भैया आज के मैच में क्या होगा, कौन सी टीम आएगी जो मैच उड़ा के ले जाएगी यानी जीतेगी, जीत का झंडा गाड़ेगी, यही जानेंगे आज की इस वीडियो में। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तगड़ी से एनालिसिस करनी पड़ेगी, दोनों टीमों के बारे में अच्छे से जानना पड़ेगा। जब तक अच्छे से जानेंगे नहीं तब तक पता नहीं चलेगा कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम कमजोर है, और तब तक हमें पता नहीं चलेगा कौन सी टीम आज का मैच जीतेगी। तो चलो एनालिसिस करते हैं और जानते हैं आज का जो मैच होगा कौन सी टीम कर सकती है अपने नाम। तो उससे पहले पता क्या करना है, अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब करना है जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया। जी हाँ, बिल्कुल सुन लिया, जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और हाँ, सभी लोग वीडियो को लाइक कर देना, और जिन लोगों ने पहले से करके रखा उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और आप सभी को मेरा Telegram भी जरूर ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि देखो भाई लोग Telegram पे हम जिस टीम को बोलते हैं ये टीम मैच जीतेगी, लगभग वो टीम मैच जीत जाती है। जिस ओवर में बोलता हूँ विकेट जाएगा, लगभग उसी ओवर में विकेट जाता है। 5, 10, 15 ओवर में जितने रन बोलते हैं बनने के लिए ना, लगभग उतने ही रन बनते हैं। तो इतनी जबरदस्त अपडेट कहीं मिलेगी आपको? कहीं भी ना मिलेगी, आपको यकीन नहीं है। अच्छा ऐसी बात है, तो ऐसा करो अभी तुरंत डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे लिंक मिलेगी, जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी। afsha production house के नाम पे भाई का Telegram है, ज्वाइन करो। जो आज का मैच है, इस मैच में जो भाई की अपडेट है वो आपको चेक करनी है। अगर आपको सारी अपडेट सही से मिलती है, मेरा काम पसंद आता है तो Telegram पे बन जाना, टिक जाना, कहीं आने जाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, काम पसंद ना आए तब आप चले जाना, तब आपको कोई रोकेगा नहीं, कोई रोक भी नहीं सकता। लेकिन एक बार Telegram पे जाएं, भाई का काम चेक करें, फिर जैसा सही लगे वैसा आपको करना चाहिए। बाकी अगर हम इस मैच की बात करें तो भाई लोग ये जो मैच है संडे 22 सितंबर इंडिया टाइम अनुसार 3:30 PM से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। ये जो मैच है बरकत उल्ला खान स्टेडियम जोधपुर में खेला जाएगा। देखो पिच रिपोर्ट के बारे में हम बात नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि हम पहले कर चुके हैं। आप बोलोगे पहले कब किया? मैच नंबर 1, 1, 2, 3, 4, 5 सारे मैच इसी मैदान पे खेले जाने हैं। तो मैच नंबर 1 की जो वीडियो थी उसमें मैंने पिच रिपोर्ट के बारे में सब कुछ बताया था, आपको पिच के बारे में सब कुछ पता होगा। अब सोचो सेम वही चीज मैं दोबारा बताऊं, आप बोलोगे भाई कितना पागल है, एक चीज को दो बार क्यों बता रहा है, वीडियो लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं भी थक जाऊंगा। हाँ, जिन लोगों ने पहले मैच की वीडियो नहीं देखी, पिच रिपोर्ट के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं, तो उनको पता क्या करना है, जाएं मैच नंबर 1 की वीडियो देखें। पूरी वीडियो नहीं देखनी भाई साहब, छोटा सा पिच रिपोर्ट का पार्ट है उतना देख लें, आपको पिच के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। अभी जानते हैं कि यहाँ के मैदान पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी और जीतेगी आज का मैच। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Toyam Hyderabad की। तो अभी जब मैं वीडियो बता रहा हूँ तो इनका एक मैच स्टार्ट होने वाला है और मुझे लगता है जो प्लेइंग 11 थी सेम प्लेइंग 11 जाएगी या एक आधा दो चेंज हो सकते हैं। अगर हम इनकी ओपनिंग जोड़ी की बात करें, शान मार्श और हाशिम आमला। शान मार्श की बात करें तो कमाल के बल्लेबाज है जो हमेशा ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं। अभी 8-9 महीने पहले बिग बैश भी उन्होंने खेला था, बिग बैश में भी बढ़िया बल्लेबाजी करी थी, हालांकि सारे मैच नहीं खेलते। बाकी हाशिम आमला वो बल्लेबाज है जो रीढ़ की हड्डी माने जाते हैं, जिनको आउट करना काफी ज्यादा मुश्किल होता है, आप सबको पता है। वहीं बात करें सुरेश रैना जो तीसरे नंबर पे खेलेंगे, इनको मिस्टर आईपीएल ऐसे नहीं करते हैं, क्योंकि ये जो चिन्ना थला है ना, चेन्नई के लिए, इंडिया के लिए बहुत बढ़िया बढ़िया पारी के लिए बहुत अच्छे फॉर्म, बहुत अच्छे T20 बल्लेबाज हैं। तो इनके जो ऊपर के टॉप 3 बल्लेबाज है काफी ज्यादा तगड़े नजर आ रहे हैं। वहीं चैडविक वल्टन की बात करें तो विकेट कीपर बल्लेबाज है। चैडविक वल्टन में भी ओपन भी कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि चौथे नंबर पर ही खेले या तीसरे नंबर पर भी खेल सकते हैं। ये भी T20 के अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन कंसिस्ट रन नहीं बना पाते, कभी चलते हैं कभी नहीं चलते। कौन? चैडविक वल्टन। गुरकीरत सिंह मान की बात करें तो डोमेस्टिक में जो इनकी परफॉर्मेंस रही थी काफी ज्यादा बढ़िया रही थी, हालांकि उस लेवल पे आईपीएल या इंटरनेशनल नहीं खेल पाए, लेकिन डोमेस्टिक में बढ़िया परफॉर्मेंस करी है। और आजकल जितने भी 1-2 साल से लीजेंड्स लीग होती है सब में जाते हैं, बढ़िया परफॉर्म करते हैं। कौन? गुरकीरत सिंह मान। स्टुअर्ट बिन्नी की बात करें, ये भी ठीक ठाक ऑलराउंडर है जो बढ़िया बल्लेबाजी के साथ साथ बढ़िया गेंदबाजी कर लेते हैं। इनकी भी सेम कहानी है, डोमेस्टिक में परफॉर्मेंस अच्छी करी थी, लेकिन आईपीएल या इंटरनेशनल में वो योगदान नहीं दे पाए। समीउल्लाह शिनवारी की बात करें तो अफगानिस्तान की कभी शान हुआ करते थे, जान हुआ करते थे, गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों ये भी ठीक ठाक करते थे। लीजेंड्स लीग ये भी काफी दिनों से खेल रहे हैं और ठीक ठाक परफॉर्मेंस ये भी करके दिखाते हैं। बात करें हम यहाँ पर इसरो उदाना, अभी तो 2 महीने पहले लंका प्रीमियर लीग चल रही थी, आपने देखा होगा, ये 50-60 रन की बल्लेबाजी करते थे, गेंदबाजी में एक आता दो विकेट और किफायती रहते थे। T20 का कमाल का ऑलराउंडर है कौन? इसरो उदाना, जिनकी गेंदबाजी हमेशा तगड़ी होती है और बल्लेबाजी थोड़ा सा नीचे करते हैं, लेकिन जब भी नंबर आता ताबड़तोड़ 50-60 रन बड़े आराम से बना के जाते हैं। सदाब जकाती डोमेस्टिक में जो इन्होंने परफॉर्मेंस करी है ना, सबको लगता था कि इनको इंटरनेशनल में ज्यादा मौके मिलने चाहिए थे, लेकिन नहीं मिले, क्योंकि हमेशा डोमेस्टिक में जो इनकी गेंदबाजी होती थी किफायती होती थी, रन नहीं बनाने देते थे, साथ में विकेट भी चटकाते थे। तो डोमेस्टिक में बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करी है सदाब जकाती ने। बाकी नुआन प्रदीप की बात करें तो नुआन प्रदीप ने भी श्रीलंका के लिए या LPL में या श्रीलंका के डोमेस्टिक में बढ़िया परफॉर्मेंस करके आए है। अभी तक तो मुझे लगता था खेल ही रहते। इनकी भी जो गेंदबाजी होती है हमेशा बढ़िया चलती है, स्विंग करवाते, वेरिएशन है दोनों पास है। तो नुआन प्रदीप भी बहुत अच्छे गेंदबाज है। सुदीप त्यागी की बात करें तो कितनी बारी इनका नाम आगे पीछे आया है इंडिया टीम के लिए, लेकिन उस तरह से मौका नहीं मिल पाया क्योंकि तेज गेंदबाजी करते हैं और स्विंग इनके पास काफी ज्यादा बेहतर है। टेस्ट में, डोमेस्टिक टेस्ट में बहुत अच्छी इन्होंने गेंदबाजी करी है। तो ओवरऑल अगर हम यहाँ पे Toyam Hyderabad की बात करें तो बल्लेबाजी भी इनके पास ठीक ठाक है, गेंदबाजी भी इनके पास ठीक ठाक है। उनके पास 2-3 ऑलराउंडर ऐसे हैं जो मैच को पलट भी सकते हैं। तो ओवरऑल जो Toyam Hyderabad की टीम है खतरनाक दिख रही है। वहीं दोस्तों ग्रेट्स गुजरात की बात करें तो जो इनकी ओपनिंग जोड़ी होगी क्रिस गिल के साथ कप्तान शिखर धवन ओपन करते नजर आ सकते हैं। तीसरे नंबर पर मोहम्मद कैफ, चौथे नंबर की बात करें तो लंदन सिमंस, पांचवें नंबर पर आपको दिखेंगे मोर्ने वन वाइक जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है। छठवें नंबर पे असगर अफगान, सातवें नंबर की बात करें तो आपको यहाँ पे यशपाल सिंह दिखेंगे, आठवें नंबर पे एस श्रीशांत, नौवें नंबर पे सिकुगे प्रसन्ना, 10वें नंबर की बात करें लियाम पुलंकेट और 11वें नंबर पे ईश्वर पांडे। ये हो सकती है गुजरात ग्रेट्स की पॉसिबल प्लेइंग 11। क्रिस गेल सबको पता है ये वन मैन आर्मी है, जिस दिन चलते हैं मैच को एक तरफा कर देते हैं। हालांकि उम्र हो गई है लेकिन जहां भी जाते हैं अभी भी क्रिस गेल रन बनाते रहते हैं। शिखर धवन की बात करें तो अभी लास्ट आईपीएल ही तो खेला था, हाँ इंजरी की वजह से 2-4 ही मैच खेल पाए थे, लेकिन शिखर धवन गब्बर इसलिए नहीं कहे जाते क्योंकि उनका लुक ऐसा है, वो गब्बर इसलिए कहे जाते हैं क्योंकि गब्बर की तरफ बल्लेबाजी करते थे। ये दोनों जो ओपनिंग जोड़ी है परफेक्ट है। मोहम्मद कैफ की बात करें तो आप सबको पता है इंडिया टीम के लिए बहुत सारे मैचेस खेले हैं, हालांकि T20 में वो परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, उतना मौका भी नहीं मिला, लेकिन ठीक है। लीजेंड्स लीग में जितने भी मैच खेलते हैं वहां पे ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके आते हैं। लैंडन सिमंस की बात करें, जब 2014 में जीता था West Indies world cup, India में था I think 2014-12 के आसपास की थी, तो लैंडन सिमंस उस टाइम पे ओपन करते थे, एक दो मैच वन मैन आर्मी की तरह जीता था। बहुत बढ़िया बढ़िया पारियां इन्होंने वेस्ट इंडीज के लिए खेली, कमाल के बल्लेबाज है। ये ओपन भी कर सकते हैं, तीसरे नंबर भी खेल सकते हैं। तो ऊपर के जो टॉप 4 बल्लेबाज है वो थोड़ा सा बेहतर नजर आ रहे हैं किसके, गुजरात ग्रेट्स के। मोने वन वाइक की बात करें तो विकेट कीपिंग हमेशा ठीक ठाक करी, बल्लेबाजी भी ठीक ठाक करते थे, लेकिन जो कंसिस्ट परफॉर्मेंस थी ना वो मोने वन वाइक नहीं कर पाते थे, कभी चलते थे कभी नहीं चल पाते थे, लेकिन विकेट कीपिंग ठीक ठाक करते थे ये। वहीं असगर अफगान की बात करें तो किसी के मतलब जानकारी के तो इनको अपना नाम बताने के लिए मोहताज नहीं है, क्योंकि असगर अफगान ने अफगानिस्तान के लिए जो किया ना, अगर मोहम्मद नबी के बाद अगर कोई सबसे बड़ा खिलाड़ी माना जाता है आज के टाइम पे, अभी तो राशिद का दौर चल रहा है, वो है असगर अफगान। असगर अफगान ने जो टीम को पहचान दिलाई थी अफगानिस्तान की, कमाल का बल्लेबाज था जो ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाना जाता था। यशपाल सिंह की बात करें तो हम इनको ऑलराउंडर कह सकते हैं। डोमेस्टिक में ठीक ठाक परफॉर्मेंस थी, लेकिन बहुत ज़्यादा खतरनाक नहीं थी, कभी चलते थे कभी नहीं चलते थे, कभी बल्लेबाजी ठीक ठाक करते थे कभी गेंदबाजी ठीक ठाक करते थे, लेकिन लगातार कंसिस्ट परफॉर्मेंस यशपाल सिंह नहीं कर पाए, इसलिए इनका ज्यादा नाम आप लोगों ने सुना नहीं होगा। एस श्रीशांत की बात करें तो एक टाइम पे कमाल की गेंदबाजी किया करते थे, इंडिया टीम के रेगुलर गेंदबाज बने थे, लेकिन पैसा ऐसी चीज है कि कैरियर खत्म कर देता था, तो इनके साथ भी वही हुआ। अभी माफी साफी मिल गई है, खेलते हैं, लेकिन लीजेंड्स लीग ही खेलते हैं, तो ठीक है। एक दौर था जब क्रिकेट से थोड़ा सा दूर होते हैं, पिक्चर बनाने लग जाओगे तो थोड़ा सा परफॉर्मेंस डाउन होती है, लेकिन फिर भी वो दमखम एस श्रीशांत के अंदर दिखता है। सिकुगे प्रसन्ना, अभी 2-3 साल पहले की बात है, एलपीएल की जान इंसान हुआ करते थे, तो अभी भी किसी न किसी टीम के स्क्वाड में रहते हैं, लेकिन अब उतना मौका नहीं मिलता। लेकिन है ऑलराउंडर बढ़िया, जो ऑफ स्पिन ठीक ठाक डालते हैं, साथ में बल्लेबाजी एज ए फिनिशर बढ़िया कर लेते हैं, कौन सिकुगे प्रसन्ना। बाकी लियाम प्लंकेट की बात करते हैं, इंग्लैंड का बढ़िया गेंदबाज है, आप सबको पता है, जहां पे थोड़ा बहुत स्विंग होता है वहां पे खतरनाक गेंदबाजी कर लेते हैं, उनके पास वेरिएशन भी है। ईश्वर पांडे की बात करें तो इनका भी जो नाम है ना इंडिया के आसपास या आईपीएल के आसपास गुजरता था, गूंजता था, लेकिन उतने मौके ना मिले, जबकि डोमेस्टिक जो रणजी ट्रॉफी होती है वहां पे ईश्वर पांडे ने काफी ज्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस करके दिखाई है। तो अगर हम यहाँ पे गुजरात ग्रेट्स की बात करें तो जैसे इनका नाम है ग्रेट्स, वैसे इनकी टीम भी ग्रेट्स नजर आ रही है, क्योंकि बल्लेबाजी गेंदबाजी ऑलराउंडर इनके पास भी ठीक ठाक है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों को कंपेरिजन करें तो दोनों टीमें भैया मुझे एक जैसी नजर आ रही है। तो आज के मैच में क्या होगा, कौन सी टीम मैच जीतेगी, चलो हाँ अभी तुरंत के तुरंत हम आपको बता देते हैं। बस उससे पहले अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब ना करोगे, कर लो यार, जिन लोगों ने नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो और सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और जिन लोगों ने पहले से किया उनका तहे दिल से शुक्रिया। तो सारी एनालिसिस करने के बाद जो मैच है वो मेरे को थोड़ा सा बराबरी पे नजर आ रहा है, 50 Toyam Hyderabad and 50 Gujarat greats. लेकिन मैं अपनी बात को तो मुझे लगता है जो आज का मैच है Toyam Hyderabad अपने नाम पे कर सकता है। बाकी इस मैच की जो फाइनल prediction है वो आपको मेरे Telegram पे मिलेगी, तो Telegram जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि देखो भैया Telegram पे हम जिस टीम को बोलते हैं ये टीम मैच जीत सकती है, लगभग वो टीम मैच जीत जाती है। जिस ओवर में बोलता हूँ विकेट जाएगा, लगभग उसी ओवर में विकेट जाता है। 5, 10, 15 ओवर में जितने रन बोलते हैं बनने के लिए ना, लगभग उतने ही रन बनते हैं। तो इतनी ज़बरदस्त अपडेट कहीं मिलेगी आपको? कहीं भी नहीं मिलेगी। आपको यकीन नहीं है तो अभी तुरंत डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां पे लिंक मिल जाएगी। जो कमेंट बॉक्स में सबसे पहला कमेंट है वहां पे भी लिंक मिल जाएगी। afsha production house के नाम पे भाई का Telegram है, जाओ ज्वाइन करो। जो आज का मैच है इस मैच में भाई की अपडेट चेक करना। अगर आपको सारी अपडेट सही सही मिलती है, मेरा काम पसंद आता है तो Telegram पे बन जाना, टिक जाना, कहीं जाने की जरूरत है बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, काम पसंद आए तब आप चले जाना, तब आपको कोई रोकेगा नहीं। लेकिन एक बार Telegram पे जाएं, भाई का काम चेक करें, फिर जैसा सही लगे वैसा करना चाहिए। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.